Welcome back to my YouTube channel paper hacker. तो जैसा कि आप देख रहे हैं, आज हमारा नेक्स्ट लेक्चर है, इसमें हम बात करेंगे कंप्यूटर की, ठीक है। तो ये आपका सेवेंथ यूनिट दे रखा है, जिसमें आपका कंप्यूटर के बारे में दे रखा है, ठीक है। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यानी कि कंप्यूटर से आपका एक नया क्वेश्चन आना ज़रूरी है, कंपलसरी है। तो इस वाले क्वेश्चन को आप अच्छे से देखना, कहीं भी वीडियो को स्किप ना करें, ठीक है। पूरा वीडियो आप देखें तभी आपके जो है समझ में अच्छे से आ जाएगा, ठीक। तो इसको आपको पढ़ना बहुत ज़रूरी है। चलिए हम बात करते हैं मतलब कंप्यूटर क्या होता है। आजकल अगर हम बात करें तो जो हमारा मॉडर्न युग है तो इसमें कंप्यूटर की जो वैल्यू है बहुत ज़्यादा हो गई। आपने देखा होगा कि ऑफिस हो गए, ठीक है, या आपके कॉलेज हो गए, या आज ये देखो मतलब जो छोटी छोटी दुकानें होती हैं उन पर भी आजकल कंप्यूटर से काम होने लगा है, ठीक है। तो कहने का तात्पर्य ये है कि कंप्यूटर की नॉलेज आपको होना बहुत ज़रूरी है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि कम्प्यूटर क्या है, ठीक है। एक पूछ सकता है कम्प्यूटर क्या है, वो कह रहा है इसकी विशेषताएं क्या क्या हैं, इसकी क्या क्या विशेषताएं हैं, और कह रहा है इसका उपयोग किन किन क्षेत्रों में किया जाता है। तो इस यहाँ पर ही तीन क्वेश्चन आपके बन जाएंगे। अगर लॉन्ग में पूछेगा तो ये तीनों एक ही साथ पूछ लेगा, ठीक है। शॉर्ट में पूछ ले पूछ सकता है आपसे केवल कंप्यूटर क्या है, कंप्यूटर की विशेषताएं लिखिए, या कह रहा है कंप्यूटर किन किन क्षेत्रों में आपका उपयोग किया जा सकता है, ठीक है, किया जाता है, ठीक। तो इस तरह से आपका कंप्यूटर पे ये क्वेश्चन बन जाएगा, ठीक है। What is a computer, what are the characteristics and in which field it is used, किन क्षेत्रों में इसको यूज किया जाता है। दूसरा क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है, कह रहा है कंप्यूटर के कौन कौन से भाग हैं, यानी कि इसके पार्ट्स कौन कौन से, इसको समझाना है। कह रहा है how many parts are in a computer, explain, इसको क्या करना है, समझाना है। थर्ड क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है कि डेसिमल अंक को बाइनरी में बदलना तथा बाइनरी अंक को डेसिमल में बदलना समझाइए, यानी कि डेसी जो हमारा डेसिमल अंक है उसको हम बाइनरी में किस तरह से करेंगे, ठीक है। डेसिमल को हमें किस में बदलना है, बाइनरी में, और कह रहा है बाइनरी को आपको किस में बदलना है, डेसिमल में बदलना है। तो ये क्या कर रहा है, इनका जो कन्वर्जन है वो आपको क्या करना है, समझाना है, ठीक है। तो इस तरह से आपका कंप्यूटर का जो क्वेश्चन है वो आने के चांसेज हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि कंप्यूटर क्या है, इसकी विशेषताएं क्या है, इसका उपयोग किन किन क्षेत्रों में किया जाता है। आइए स्टार्ट करते हैं, ठीक है। कंप्यूटर क्या है, तो सबसे पहले अगर हम बात करें कि कंप्यूटर की, तो कंप्यूटर शब्द जो है वो कंप्यूट नामक शब्द से लिया गया है। कंप्यूटर किससे लिया गया है, कंप्यूट शब्द से, जिसका मतलब क्या होता है, गणना करना। क्या करना, कैलकुलेशन करना, ठीक है, कैलकुलेशन करना यानी कि गणना करना। अतः सामान्यतः कंप्यूटर को हम एक ऐसी यांत्रिक डिवाइस कह सकते हैं जो विभिन्न प्रकार के कार्य कर सकती है, ठीक है। बहुत तरह के कार्य ये कर सकती है, चाहे आपका अर्थमेटिकल कार्य हो या आपका लॉजिकल कार्य हो, ये सभी कार्यों को कर सकती है। तो वही क्या कहलाती है हमारी एक कंप्यूटर या डिवाइस कहलाती है, ठीक है, इलेक्ट्रिक डिवाइस। कंप्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो डाटा को स्वीकार करके उसका संग्रह एवं प्रोसेस करता है। संग्रह मतलब अपने अंदर क्या करता है, स्टोर करके रखता है, ठीक है।
ओके, मतलब संग्रह यानी कि उसको स्टोर करके रखता है जो भी डाटा हम उसको प्रोवाइड करते हैं। प्रोसेसिंग करता है, प्रोसेसिंग मतलब उसको स्टोर करने में उसको जो भी कार्य करना होता है, कंप्यूटर जो भी कार्य करता है उसको स्टोर करने के लिए वही क्या कहलाता है, प्रोसेसिंग कहलाता है, ठीक है, या प्रोसेस कहलाता है। और पहले से बताए निर्देशानुसार हमें क्या देता है, आउटपुट देता है, यानी कि जो हम कंप्यूटर को निर्देश देंगे वही हमें क्या करता है, आउटपुट देता है, ठीक है। आउटपुट जैसे अगर हम बात करें प्रिंटर की, तो हम उसको क्या करते हैं, निर्देश देते हैं, यानी कि हमें क्या निकालना है, प्रिंट निकालना है, तो हम प्रिंट वाले ऑप्शन पे क्या करते हैं, क्लिक कर देते हैं और क्या होता है, हमें आउटपुट के रूप में एक प्रिंट मिल जाता है, ठीक है। और अगर हमें क्या करना है, सॉन्ग बजाना है, जैसे हमें गाने बजाने हैं, तो हम क्या करते हैं, क्लिक करते हैं, ठीक है, तो गाने बजना लगता है, गाने बजने लगते हैं। तो ये भी क्या होता है, एक आउटपुट होता है, लेकिन किस रूप में, ये ध्वनि के रूप में आउटपुट होता है, ठीक है। तो जो भी चीज़ें हमें कंप्यूटर देता है किसी माध्यम से, वही क्या कहलाती हैं, आउटपुट कहलाती हैं, ठीक है। डाटा की अगर हम बात करें कि डाटा क्या होता है, तो देखो कंप्यूटर में इनपुट किए गए तथ्यों, तथ्यों मतलब जो भी आपने फैक्ट लिखे हैं या पॉइंट्स लिखे हैं वो, और कह रहा है अंकों को डाटा कहते हैं। कंप्यूटर में आपने जो भी फाइल्स रखी हैं या जो भी आपका न्यूमेरिक डाटा रखा है या जो भी आपने फैक्ट रखे हैं, डॉक्यूमेंट्स रखे हैं, वो सभी क्या कहलाते हैं, वो सभी आपके डाटा कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं, डाटा कहलाता है, ठीक है। इंफॉर्मेशन की अगर हम बात करें तो इंफॉर्मेशन क्या कह रहा है, प्रोसेस्ड डाटा। प्रोसेस डाटा मतलब जो हमने कंप्यूटर को दिया था, डाटा इनपुट दिया था, उसको कंप्यूटर ने प्रोसेसिंग करके अपने अंदर स्टोर करा है, ठीक है, अपने अंदर। अब यही डाटा हमारा क्या कहलाता है, प्रोसेस डाटा, जो हमें इंफॉर्मेशन देता है, किसी उस चीज़ के बारे में इंफॉर्मेशन देता है जो हमने उसमें प्रोसेस किया था, ठीक है, को इंफॉर्मेशन कहते हैं। इसी को हम क्या कहते हैं, इंफॉर्मेशन कहते हैं, ठीक है, जिससे हमें जानकारी मिलती है डाटा के बारे में। प्रोसेस क्या होता है, अभी हमने देखा था प्रोसेस कह रहा है कंप्यूटर द्वारा अंकों तथा तथ्यों पर किए गए कार्यों को ही हम क्या कहते हैं, प्रोसेस कहते हैं। कंप्यूटर को जो भी हम तथ्य देते हैं या जो भी अंक हम उसमें डालते हैं, प्रोवाइड कराते हैं, तो वही किस रूप में वो अपने अंदर स्टोर करता है, कौन क्या कार्य करना होता है, तो उसी कार्य को हम क्या कहते हैं, प्रोसेसिंग कहते हैं, ठीक है, या प्रोसेस कहते हैं। अब कह रहा है कंप्यूटर की विशेषताएं, इसकी कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स भी होती हैं, ठीक है, इसकी कुछ विशेषताएं भी होती हैं, तो वो क्या विशेषताएं उनको हम जानेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें, कह रहा है कंप्यूटर निम्न गुणों के कारण सभी क्षेत्रों में प्रयोग किया जाता है। निम्न गुण यानी कि कुछ इसमें ऐसे स्पेसिफिक यानी कि विशिष्ट इसमें कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं जिसके आधार पर ये सभी क्षेत्रों में यानी कि बहुत सारे क्षेत्रों में इसका उपयोग किया जाता है, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो कह रहा है हाई स्पीड, इसकी गति कैसी होती है, बहुत तेज गति होती है, ठीक है, हाई स्पीड यानी कि तेज गति होती है, बहुत जल्दी किसी काम को ये कर देता है। इधर इधर क्लिक करोगे तो इधर आपको जो है आउटपुट दे देगा। दूसरा कह रहा है कि उच्च संग्रहण क्षमता यानी कि हाई स्टोरेज कैपेसिटी, इसमें हम बहुत सारा डाटा एक ही बार में स्टोर करके रख सकते हैं, ठीक है, बहुत सारा डाटा एक ही बार में स्टोर करके रख सकते हैं, तो ये होता है हाई स्टोर संग्रह, हाई संग्रह क्षमता।
शुद्धता, क्या होता है? शुद्धता यानी कि एक्यूरेसी। इसमें हम जो भी डालेंगे सिर्फ वही मिलेगा, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आपने जो भी डाटा रखा उसमें कुछ समय बाद बदलाव हो गया तो वो नहीं होगा, ठीक है। तो जो भी हम डालेंगे वही हमें मिलेगा, यानी कि पूरी एक्यूरेसी होती है, इसकी शुद्धता पूरी होती है फुल्ली। नेक्स्ट अगर हम बात करें स्वचालित यानी कि ऑटोमेशन, इसको हम ऑटोमेटिक मोड पर भी लगा सकते हैं, ठीक है। तो ये क्या कैसा होता है? स्वचालित रूप में भी ये कार्य कर सकता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो कह रहा है व्यापकता यानी कि वर्सेलिटी, वर्सेटिलिटी, ठीक है। तो वर्सेटिलिटी इसकी हो जाएगी व्यापकता, ठीक है। व्यापक बहुत सारे क्षेत्र में ये फैला हो सकता है, यानी कि बहुत सारे क्षेत्र को कवर कर सकता है, बहुत सारे क्षेत्र की हमें जानकारी प्राप्त कर सकता है, करा सकता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो परिश्रमी यानी कि कैसा होता है? डिलीजेंस होता है। कैसा होता है? डिलीजेंस होता है, परिश्रम बहुत सारा करता रहता है। जितना आप इस पर काम करोगे ये कभी मना नहीं करेगा काम करने को। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो विश्वसनीयता यानी कि रिली <clears throat> रिलायबिलिटी। तो रिलायबिलिटी मतलब विश्वसनीयता, पूरा एक प्रकार का हम इस पर पूरा भरोसा जता सकते हैं, ठीक है। हम अपनी बहुत सारी इंपॉर्टेंट फाइलें या डॉक्यूमेंट जो है वो इसमें हम स्टोर करके रख सकते हैं, ठीक है। हमें इस पर फुल्ली कॉन्फिडेंस रहता है। कंप्यूटर निम्नलिखित क्षेत्रों में प्रयोग होता है, तो बहुत सारे क्षेत्र जो आपको दे रखे हैं, इसके अलावा भी बहुत सारे क्षेत्र हैं जहाँ इसका उपयोग होता है। दफ्तरों में, इन ऑफिसेज, ठीक है। नेटवर्किंग क्षेत्र में, इन नेटवर्किंग, नेटवर्किंग मतलब कंप्यूटर से हम बहुत सारी चीज़ों को कनेक्ट कर सकते हैं, तो यही क्या कहलाता है आपका? नेटवर्किंग कहलाता है, ठीक है। कनेक्शन ही क्या कहलाता है? नेटवर्किंग कहलाता है। एक ही कंप्यूटर से हम बहुत सारे कार्य या बहुत सारी चीज़ों को हम कनेक्ट कर सकते हैं। सेकंड कह रहा है एयरपोर्ट्स में, यानी कि एयरपोर्ट्स में जहाँ अपने एयर एयरपोर्ट्स होते हैं वहाँ पर भी इसका प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट कह रहा है रेलवे में, तो रेलवे में भी इसका उपयोग किया जाता है। स्कूलों में, स्कूलों और कॉलेजेस में, इन स्कूल एंड कॉलेजेस में भी इसका उपयोग किया जाता है। बैंकों में और बैंकों में भी इसका उपयोग किया जाता है। तो ये कुछ क्षेत्र हैं जहाँ पर इसका उपयोग जो है बताया गया है। इसके अलावा बहुत सारे क्षेत्र ऐसे हैं जहाँ पर भी इसका उपयोग किया जाने लगा है आजकल, ठीक है। तो आपको ये कुछ उपयोग याद रखना है, बहुत सारे याद नहीं रखना है। अब देखो सेकंड क्वेश्चन आ गया हमारा, कह रहा है कंप्यूटर के भाग, ठीक है, पार्ट्स ऑफ कंप्यूटर। कंप्यूटर को मुख्यतः दो भागों में बांटा जा सकता है। तो ये दो भाग कौन से आपका, एक होता है हार्डवेयर, दूसरा होता है आपका सॉफ्टवेयर। ये दो भाग होते हैं कंप्यूटर में, ठीक है, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर। तो हार्डवेयर वो चीज़ होती है जिसको हम छू सकते हैं, क्या कर सकते हैं, छू सकते हैं, ठीक है, छू सकते हैं और देख भी सकते हैं। लेकिन सॉफ्टवेयर वो चीज़ होती है जिसको हम केवल देख सकते हैं, क्या कर सकते हैं, केवल देख सकते हैं, लेकिन हम उसको छू नहीं सकते, केवल देख सकते हैं, छू नहीं सकते, तो वो क्या होता है, सॉफ्टवेयर होता है। जैसे अगर हम बात करें हार्डवेयर की, नंबर एक हमारा क्या है, हार्डवेयर। तो हार्डवेयर के बारे में अगर हम बात करें तो कह रहा है कंप्यूटर के कंप्यूटर के भी सभी भाग जिन्हें हम देख सकते हैं अथवा छू सकते हैं, जिन्हें हम देख सकते हैं और छू सकते हैं, वो क्या कहलाते हैं आपके हार्डवेयर कहलाते हैं। इनको निम्न श्रेणियों में वर्गीकृत किया जा सकता है, इनको निम्न श्रेणियों में भी बांटा जा सकता है, जिनको हम छू सकें, देख सकें। जैसे आपका मतलब टीएफटी हो गया, कीबोर्ड हो गया, माउस हो गया, प्रिंटर हो गया और आपका सीपीयू हो गया। तो ये सभी चीज़ें आपकी क्या हैं, मतलब जिनको हम छू सकें वही क्या कहलाती है, हमारी हार्डवेयर कहलाती है, ठीक है, और देख भी सकते हैं। तो सबसे पहले जो हमारा हार्डवेयर होता है उसका नंबर एक, फर्स्ट पार्ट क्या है, सीपीयू, यानी कि सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। तो सबसे पहली बात हम बात करेंगे सीपीयू के बारे में। डाटा को संग्रह करने, संग्रह व प्रोसेस करता है। ये सीपीयू जो होता है आपका वो डाटा को कलेक्ट करता है और क्या करता है, उस पर जो है प्रोसेस करता है, ठीक है। यह इनपुट एवं आउटपुट कार्यों को नियंत्रित करता है। सीपीयू ही क्या करता है, ये आउटपुट देता है और यही क्या करता है, इनपुट लेता है, ठीक है। सीपीयू के तीन भाग होते हैं। तो ये सीपीयू के कौन कौन से तीन भाग होते हैं, नंबर एक, फर्स्ट हमारा क्या है, कंट्रोल यूनिट। क्या है, कंट्रोल यूनिट, यानी कि कंट्रोल करता है, ठीक है, कि कब क्या करना है। तो यह कंप्यूटर की सभी क्रियाओं को नियंत्रित करता है। क्या करता है, सभी क्रियाओं को नियंत्रित करता करता है। यह इनपुट को प्राप्त करता है, यानी कि जो इनपुट हम देते हैं उसको ये ग्रहण करता है, इसे मेमोरी में एकत्रित कर लेता है, मतलब संग्रहित कर लेता है और निर्देशानुसार क्या करता है, ये कार्य करता है। जो हम इसको निर्देश देते हैं वो ये कार्य करता है। तो ये कौन करता है आपका, सीपीयू करता है, ठीक है। सीपीयू का पहला यूनिट, ठीक है, जिसे हम कंट्रोल यूनिट कहते हैं। दूसरा होता है आपका अर्थमेटिकल एवं लॉजिकल यूनिट। तो अर्थमेटिकल और लॉजिकल यूनिट की बात करें तो ये क्या करता है, यहाँ पर क्या है, सभी गणितीय क्रियाएं, जैसे आपका जोड़ हो गया, घटाना हो गया, गुणा हो गया, भाग हो गया और अन्य क्रियाएं जो है इसमें संपन्न होती हैं, किसमें, अर्थमेटिकल एवं लॉजिकल यूनिट में। तो ये हो गए आपके दो भाग। तीसरा भाग आपका क्या है, मेमोरी। मेमोरी जो भी जो किसी भी डिवाइस का बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है, ठीक है, जिसमें हम सभी जो भी हम स्टोर करते हैं वो किसमें जाता है, मेमोरी में ही जाता है, ठीक है। तो कह रहा है यह एक अस्थायी स्टोरेज है। कैसा है, टेम्परेरी स्टोरेज है, जहां डाटा या इंफॉर्मेशन संग्रहित रहती है। मेमोरी दो प्रकार की। तो सबसे पहले बात करें टेम्परेरी स्टोरेज, मतलब इसको हम घटा या बढ़ा सकते हैं या निकाल सकते हैं, तो वही क्या कहलाता है हमारा टेम्परेरी स्टोरेज। और परमानेंट स्टोरेज वो होता है जो जितना दे रखा है आपका उतना ही रहेगा। अगर अगर आपका मान लो छः जी बी दे रखा है तो इतना ही रहेगा, इसमें आप कुछ नहीं कर सकते हो। तो ये क्या होता है, इंटरनल होता है, ठीक है। जो इंटरनल होता है वो हमारा कैसा होता है, परमानेंट होता है। जो एक्सटर्नल होता है उसको हम घटा बढ़ा सकते हैं, ठीक है। मान लो आपने चिप लगा दी, ठीक है, कितनी भी जीबी की चिप लगा दो तो वो क्या होता है आपका घट बढ़ जाता है। तो ये कैसा होता है आपका, टेम्परेरी होता है, ठीक है, स्टोरेज। तो स्टोरेज देखो दो प्रकार के होते हैं। पहला क्या है, आंतरिक स्टोरेज, ठीक है, इंटरनल मेमोरी, जो किसी डिवाइस को निर्मित मतलब बनाते समय उसमें फिक्स की जाती है, वो क्या होती है उसकी इंटरनल मेमोरी या आंतरिक स्टोरेज, ठीक है। जैसे फ़ोन की अगर हम बात करें तो फ़ोन में आपने देखा होगा कि कहीं कहीं पढ़ा होगा चार चौंसठ, कभी पढ़ा होगा आपने छः एक सौ अट्ठाईस। तो ये जो नीचे वाले होती है यानी कि कम जीबी वाला स्टोरेज होता है, ये कैसा होता है, ये फिक्स रहता है। क्या रहता है, ये फिक्स रहता है। ये मतलब आपका बनाते समय ही ये फिक्स कर दिया जाता है, ठीक है। इसको आप घटा बढ़ा सकते हो। जो बाद वाला होता है चार चौंसठ या चार छः एक सौ अट्ठाईस, तो इसमें हम क्या कर सकते हैं, छः एक सौ अट्ठाईस प्लस बाहर से आप क्या कर सकते हैं, एक एक्सटर्नल स्टोरेज यानी कि मेमोरी कार्ड इसमें डाल सकते हैं, ठीक है। तो ये स्टोरेज आपका एक्सटर्नल वाला बढ़ जाता है, लेकिन जो आपका परमानेंट होता है, जो मोबाइल में फिक्स रहता है, वो नहीं बढ़ता। उसी को हम कहते हैं आंतरिक स्टोरेज, ठीक है, इंटरनल मेमोरी। दूसरा होता है बाह्य स्टोरेज, क्या होता है, एक्सटर्नल मेमोरी, ठीक है। तो सबसे पहले बात करें हम इंटरनल मेमोरी, यह पुनः दो प्रकार की होती है। कितने प्रकार की होती है, जो इंटरनल मेमोरी होती है उसको हम दो भागों में दोबारा बांटा गया। तो सबसे पहले नंबर एक क्या होता है, रैंडम एक्सेस मेमोरी, जिसे हम आर ए एम कहते हैं। क्या कहते हैं, आर ए एम कहते हैं, रैम कहते हैं, ठीक है, रैंडम एक्सेस मेमोरी। दूसरा कह रहा है read only memory, read only memory जिसे हम कहते हैं रोम। क्या कहते हैं, रोम। एक होता है रैम, दूसरा क्या होता है, रोम होता है, ठीक है। तो जो हमारा रैम होता है, क्या होता है, रैम वाला रैंडम एक्सेस मेमोरी, ठीक है। और दूसरा क्या होता है, रीड ओनली मेमोरी, ठीक है। इसको हम केवल क्या कर सकते हैं, रीड कर सकते हैं। ये कैसा होता है, रैंडम होता है, ठीक है। नेक्स्ट दूसरा पॉइंट क्या आ जाएगा आपका, आउट इनपुट डिवाइस। पहला क्या था आपका, ये देखो फर्स्ट सीपीयू, फर्स्ट क्या था आपका सीपीयू। दूसरा क्या है आपका, दूसरा है आपका इनपुट डिवाइस। क्या है, इनपुट डिवाइस। तो कह रहा है डाटा को कंप्यूटर में डालने के लिए प्रयुक्त होने वाली डिवाइस को इनपुट डिवाइस कहते हैं। जिस माध्यम से हम कंप्यूटर में डाटा डालते हैं तो वहाँ पर जो भी डिवाइस प्रयुक्त होती है उसे हम क्या कहते हैं, इनपुट डिवाइस कहते हैं। कुछ डिवाइस जो प्रायः कंप्यूटर में काम में ली जाती हैं वे निम्न हैं। तो वे कौन सी डिवाइस हैं, जैसे हम बात करें कि कीबोर्ड, वे कीबोर्ड से हम कंप्यूटर को निर्देश देते हैं, ठीक है। कोई भी डाटा जैसे फाइल बनाई जाती है तो हम किससे, उससे ही बनाते हैं, ठीक है, कीबोर्ड से। कह रहे ये सबसे ज़्यादा प्रचलित इनपुट डिवाइस है। सबसे ज़्यादा प्रचलित डिवाइस क्या है आपकी, कीबोर्ड है, ठीक है, जिससे हम बहुत ज़्यादा काम करते हैं। यह एक टाइपराइटर जैसी होती है, इस पर विभिन्न प्रकार की कुंजियाँ होती हैं, कीज होती हैं, जैसे अल्फ़ा हो गया, अल्फ़ा न्यूमेरिकल्स की हो गई, न्यूमेरिक की हो गई, आपकी कंट्रोल की हो गई, स्पेशल कीज हो गई, एक्सेट्रा, ठीक है, जो आपका कुछ इस तरह से बना रहता है, ठीक, इसमें आपकी ये जो कीज बनी रहती है इसी को हम कहते हैं कीबोर्ड, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा काम इसी का होता है। नेक्स्ट दूसरा कह रहा, तो दूसरा इनपुट डिवाइस है आपका जॉयस्टिक। क्या आता है, जॉयस्टिक। ये जो खेल उल खेलते हैं बच्चे वही होता है आपका जॉयस्टिक, ठीक है। तो ये कुछ इस तरह से बना रहता है आपका, इस तरह से जॉयस्टिक।
ऐसे, ठीक, जिसको बच्चे पकड़ के चलाते हैं, इसको पकड़ो और और इसको हिलाते रहो, तो इसी से जो है खेल खेलते हैं बच्चे, ठीक है, कंप्यूटर में। इसी को घुमाने से इधर उधर जो है इसमें जो भी आपके गेम खेलते हो वो इसी से ही चलते हैं, जॉयस्टिक से, ठीक है। यह खेल खेलने के काम आती है। स्क्रीन पर उपस्थित टर्टल या आकृति को जॉयस्टिक के हैंडल से हाथ से पकड़कर चलाया जाता है। जो स्क्रीन पर आपका कोई भी टर्टल हो या कोई आकृति हो तो इसी को जॉयस्टिक को पकड़कर हम इसको चलाते हैं, ठीक है। तीसरा कह रहा है, सी कह रहा है लाइन पेन। तो लाइन पेन स्क्रीन पर रेखा खींची जाती है, जैसे ये रेखा खींच रहे हो इसी तरह का एक पेन होता है जिसको हम माउस के सहारे चलाते हैं और वो क्या करता है, लाइन पेन खींच मतलब लाइन खींचता है, ठीक है। अब देखो डी आपका आ गया माउस। तो कह रहा है इसको समतल सतह पर चलाने से स्क्रीन पर एक पॉइंटर चलता है। माउस में दो या तीन बटन आपको देखने को मिल सकते हैं जिसे हम क्लिक करते हैं। तो माउस कैसा होता है, इस तरह का कुछ होता है, ठीक है, जिसको हम कहाँ चलाते हैं, समतल सतह पर चलाते हैं। कभी कभी माउस में तीन बटन भी आपको देखने को मिल सकते हैं जिसे हम क्या करते हैं, क्लिक करते हैं और ये हमें क्या कर, मतलब आउटपुट के रूप में कोई भी संकेत देता है। थर्ड पॉइंट आपका आ जाएगा आउटपुट डिवाइस। अभी हमने देखा था इनपुट, अब क्या हो गया आपका आउटपुट डिवाइस, ठीक है, आउटपुट डिवाइसेस। तो वे डिवाइस जिनसे रिजल्ट प्राप्त होता है, यानी कि कोई चीज़ हमें प्राप्त होती है उसे हम कहते हैं आउटपुट डिवाइस, उन्हें आउटपुट डिवाइस कहते हैं। कुछ आउटपुट डिवाइस निम्न है, ठीक है, कुछ आउटपुट डिवाइस निम्न है। जैसे बात करें हम वीडीयू की, क्या वीडीयू की यानी कि विजुअल डिस्क यूनिट। तो यह टीवी के समान देखने वाली स्क्रीन होती है, जैसे कि आप टीवी देखते हो या आपने टीएफटी देखी है, लैपटॉप देखा था, जो हमें स्क्रीन दिखाई देती है, ठीक है, स्क्रीन, उसी को हम कहते हैं video, visual disc unit, display unit, ठीक है। स्क्रीन पर कोई भी आकृति छोटे छोटे बिंदु से मिलकर बनी होती है जिसे हम पिक्सल कहते हैं। क्या कहते हैं, पिक्सल। अब जो ये स्क्रीन है इस पर जो भी आकृति बनी है ये छोटे छोटे बिंदुओं से मिलकर बनी होती है जिसी को हम क्या कहते हैं, पिक्सल। अब देखो पिक्सल जितना ज़्यादा होगा, मान लो अगर मान लो मैं बात करूं पाँच मेगा पिक्सल की, ठीक है, किसकी, पाँच मेगा पिक्सल की, तो इसमें जो आकृति होगी आपकी डिस्प्ले पे बनी हुई उसमें जो बिंदु होंगे वो थोड़े दूर दूर रहे होंगे, ठीक है, इसलिए आपको क्लियर नहीं दिखाई देगी। और यहाँ पर पाँच की जगह अगर आप ले लो पचास मेगा पिक्सल का, तो इसमें जो आकृति बनेगी उसमें जो बिंदु होंगे उसके बिंदु बहुत पास पास होंगे, तो हमें वो इमेज या वो आकृति बहुत क्लियर दिखाई देगी, ठीक है। तो यही फर्क पड़ता है आपका पिक्सल से। नेक्स्ट आपका बी क्या आ जाएगा, प्लॉटर आ जाएगा। क्या आ जाएगा, प्लॉटर, मतलब कोई चीज़ बनाना या प्लॉट करना। कंप्यूटर में बने ग्राफ तथा नक्शे छापने के लिए काम आता है आपका प्लॉटर, ठीक है। प्लॉटर रंगीन ग्राफ भी छाप सकता है। तो कंप्यूटर में अगर आपको ग्राफ बनाना है या नक्शे छापना है तो किसका काम करेंगे आप, प्लॉटर का काम करेंगे, मतलब प्लॉटर इस्तेमाल करेंगे, उससे आप रंगीन प्लॉट भी मतलब रंगीन ग्राफ भी आप उससे छाप सकते हो, ठीक है। तो ये आपका कौन करेगा, प्लॉटर का, प्लॉटर काम करेगा। प्रिंटर की अगर हम बात करें तो कह रहा है अगर हमें आउटपुट अथवा रिजल्ट पेपर पर लेना हो, जो आउटपुट है वो हमें कहाँ लेना है, एक पेपर पे लेना है, तो हम प्रिंटर का प्रयोग करते हैं, ठीक है। प्रिंटर सामान्यतः तीन प्रकार के होते हैं। पहला आपका होता है कि लाइन प्रिंटर, कौन सा, लाइन प्रिंटर। तो लाइन प्रिंटर की अगर हम बात करें तो ये ऐसा प्रिंटर होता है कि हमें बहुत सारा मटेरियल मतलब बहुत सारा मैटर है हमारे पास, उसको हमें एक लाइन में ही छापना है। किसमें छापना, लाइन में छापना है। तो इसमें एक रोल पड़ता है, ठीक है। तो वो क्या होता है, एक लाइन में बहुत सारी मतलब बिना रुके बिना कट किए बहुत सारा मटेरियल मतलब एक ही लाइन में आपको प्रोवाइड करा देता है, ठीक है। तो उसे हम कहते हैं लाइन प्रिंटर। दूसरा होता है आपका करेक्टर प्रिंटर। क्या होता है, करेक्टर प्रिंटर। अगर हम करेक्टर प्रिंटर की बात करें तो क्या कहता है, ये एक बार में केवल एक ही करेक्टर को छापता है। इसको एक बार में केवल एक ही करेक्टर आपका ये निकाल के देगा या प्रिंट करके देगा, ठीक है। पेज प्रिंटर की अगर हम बात करें तो पेज प्रिंटर आपने देखा होगा आपका सिंपल जो प्रिंटर होता है वो पेज प्रिंटर होता है, ठीक है, कुछ इस तरह का। तो इसमें क्या करता है, इसको उठा के यहाँ पर पेज रख दिया और वो क्या होता है आपको एक पेज जो है प्रिंट आउट के रूप में मिल जाता है, तो वो होता है आपका पेज प्रिंटर, ठीक है। अब नेक्स्ट अगर हम बात करें फोर्थ पॉइंट, तो फोर्थ पॉइंट आपका आ जाएगा सेकेंडरी सेकेंडरी स्टोरेज। तो सेकेंडरी स्टोरेज की अगर हम बात करें तो कह रहा है डाटा व प्रोग्राम को स्थायी रूप में बाद में काम लेने के लिए जिस डिवाइस में संग्रहित करते हैं, यानी कि आपका कोई डाटा हो गया या कोई प्रोग्राम हो गया, ठीक है, कोई डाटा या कोई प्रोग्राम, इसको हम बाद में स्थायी रूप से, यानी कि हम सोचे कि ये हमने कहीं किसी चीज़ में रख लिया है, कोई डाटा है या कोई हमारा प्रोग्राम है, ठीक है, जैसे सॉफ्टवेयर मान लो, तो उसको हम चाहें कि बाद में अगर हम इसको इस्तेमाल करें तो उसको हम एक किसी एक डिवाइस में रख लेते हैं, वह क्या कहलाता है, सेकेंडरी स्टोरेज कहलाता है हमारा, ठीक है। ये निम्न प्रकार की होती हैं, जैसे आपका फ्लॉपी डिस्क हो सकता है, मैग्नेटिक टेप हो सकता है और मैग्नेटिक डिस्क हो सकता है, सीडी हो सकता है और पंच्ड कार्ड हो सकता है। तो ये आपके क्या हो सकते हैं, सेकेंडरी सेकेंडरी जो है स्टोरेज हो सकते हैं, ठीक है। ये ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। Floppy disk, magnetic tape, magnetic disc, CD, जैसे हम कॉम्पैक्ट डिस्प्ले कहते हैं, जो कुछ इस तरह की आपको देखने को मिलती है, ठीक है। ये ये तो ये आपके कैसे होते हैं, सेकेंडरी स्टोरेज। आपका अगला आ गया सॉफ्टवेयर। क्या आ गया, दूसरा सॉफ्टवेयर। ये तो हमने जाना था, यहाँ तक क्या था हमारा हार्डवेयर के बारे में, ठीक है। अब हम बात करेंगे सॉफ्टवेयर के बारे में। कह रहा है यह मेमोरी में संग्रहित प्रोग्राम होते हैं जो मेमोरी में हमें मिलते हैं, ठीक है। किसी भी मेमोरी कार्ड में जो प्रोग्राम हम डालते हैं या कोई भी मतलब कोई भी प्रोग्राम हम डालते हैं, वही क्या होता है, वही हमारा कहलाता है सॉफ्टवेयर, ठीक है। जिन्हें हम देख व सुन नहीं सकते, जिन्हें हम देख व सुन नहीं सकते, केवल महसूस कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं, केवल महसूस कर सकते हैं, ठीक है। तो वो हमारे क्या कहलाते हैं, सॉफ्टवेयर कहलाते हैं, ठीक। नेक्स्ट अगर हम बात करें आपका सी आंसर, कौन सा सी, जिसमें कह रहा है बाइनरी संख्या। तो बाइनरी संख्या आखिर होती क्या है ये आपको बताना है। तो कह रहा है बाइनरी संख्या जैसा कि नाम से ही आपका प्रदर्शित होता है, नाम से ही क्या है प्रदर्शित होता है। बाइनरी का मतलब होता है, होता है दो, जैसे केवल दो अंकों जीरो तथा एक से मिलकर बनी हुई, किससे, जीरो और एक से मिलकर अगर संख्या बनी हुई होगी तो क्या कहलाएगी, बाइनरी संख्या कहलाएगी। कह रहा है इसका बेस कितना होता है, दो होता है। जीरो तथा एक को बिट कहते हैं, क्या कहते हैं, जीरो और एक को बिट कहते हैं। और आठ बिट के समूह को क्या कहते हैं, बाइट कहते हैं। क्या कहते हैं, आठ बिट के समूह को हम बाइट कहते हैं। जीरो जीरो कुछ इस तरह से आपकी जो है ये बाइनरी संख्या होती है, ठीक है। अब हमें इनका कन्वर्जन पढ़ना है, क्या पढ़ना है, कन्वर्जन। तो सबसे पहले हमसे कहा गया है कि कहा गया है कि conversion of decimal into binary number. तो हमें क्या करना है, डेसिमल को किसको, डेसिमल को हमें किस में कन्वर्ट करना है, बाइनरी नंबर में कन्वर्ट करना है। तो इसका एक मतलब एक फंडा होता है किस तरह से हम इसको कन्वर्ट करते हैं। कह रहा है डेसिमल अंक को बाइनरी में बदलने के लिए उस अंक को बार बार दो से भाग किया जाता है। यानी कि कोई अंक हमें दे रखा है और इसे हमें किस में बदलना है, डेसिमल में बदलना है, तो इसी को हम दो से बार बार भाग करते जाते हैं, ठीक है। दो से बार बार भाग करते जाते हैं, वह उसका शेषफल बराबर में लिखते जाते हैं और इसका शेषफल कितना आ रहा है वो हम यहाँ पर बराबर में लिखते जाएंगे, ठीक है। कह रहा है यह क्रम तब तक चलता रहता है जब तक कि शेषफल आपका शून्य ना हो जाए। कितना ना हो जाए, शून्य ना हो जाए। जब शून्य हो जाएगा शेषफल आपका, फिर समझ लो हमें जो संख्या मिलेगी वो क्या मिल जाएगा, वो आपका बाइनरी नंबर आपको प्राप्त हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल की अगर हम बात करें तो यहाँ पर 18 न्यूमेरिकल 18 जो डिजिट दे रखा है, कह रहा है इसको बाइनरी में बदलिए। किसमें बदलना है, 18 आपको एक संख्या दे रखी है जिसको हमें बाइनरी में कन्वर्ट करना है। तो मान लो 18 को हमने भाग करा दो से, तो दो से भाग करने पर आपको कितना मिला, नौ मिल गया, ठीक है। और नौ इसको यहाँ पर कुछ आपका बचा, कुछ नहीं बचा, तो शेषफल कितना आ जाएगा आपका, जीरो आ जाएगा। नेक्स्ट हमने नौ को किससे डिवाइड करा, दो से फिर डिवाइड कर दिया, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, दो चौक आठ। अब यहाँ इसमें कितना आ गया आपको एक मिलेगा, दो चौक कितना होता है आठ, तो एक बच गया। नेक्स्ट हमने क्या करा, दो से फिर से चार को डिवाइड कर दिया, तो कितना आ गया, दो दूनी चार, तो यहाँ कुछ नहीं बचेगा, यहाँ पर कितना आ जाएगा आपका, जीरो आ जाएगा शेषफल। फिर हमने दो से दो को डिवाइड कर दिया तो दो एक कम एक आ गया, दो एक कम दो पूरा कट रहा है, तो यहाँ पर भी आपका शेषफल कितना आ जाएगा, जीरो। अब देखो यहाँ पर शेषफल जीरो आ जाएगा, लेकिन यहाँ पर कितना बचेगा, यहाँ पर आपका शेषफल कितना बच जाएगा, एक बच जाएगा, ठीक है। यहाँ पर कितना बच जाएगा, एक। तो ये संख्या हमें क्या करना है, उल्टी तरफ से हम लिखते हैं, किधर से लिखेंगे, उल्टी तरफ से, one zero zero one zero. तो अर्थात डेसिमल की अगर हम बात करें तो क्या हो जाएगा, वन एट्टीन, ये डेसिमल आपका कितना है एट्टीन, जो पहले दे रखा था, यानी इसे हमें किस में कन्वर्ट करना था, बाइनरी में। तो बाइनरी में क्या हो जाएगा आपका वन जीरो जीरो वन, तो ये लिख लो वन जीरो जीरो वन जीरो, ये हो जाएगा आपका बाइनरी नंबर। क्या हो जाएगा, बाइनरी नंबर, ठीक है।
तो हमें यही करना था, ठीक, डेसिमल को बाइनरी में। <clears throat> नेक्स्ट कह रहा है दूसरा कन्वर्जन क्या है आपका, दूसरा आपसे पूछा है कि conversion of binary number into decimal. अब हमें किसमें बदलना होगा, बाइनरी को डेसिमल में हमें कन्वर्ट करना होगा। तो इसका भी एक फंडा होता है, कह रहा है बाइनरी संख्या को सीधी तरफ से पढ़ते हुए उसे दो से दो की घात से गुणा करते हैं। अब हमें सीधी तरफ से पढ़ना है, ठीक है, और दो की घात से गुणा कर देते हैं। कह रहा है दो की घात एक बढ़ती जाती है और इनका सबका योग कर दिया जाता है। तो सबसे पहले अगर हमें बाइनरी बाइनरी को डेसिमल में बदलना है, किसमें, बाइनरी को डेसिमल में बदलना है, तो हम सीधी तरफ से, मतलब इधर से, ठीक है, पीछे से, तो पीछे से हम क्या करते हैं, उसमें दो की घात से गुणा कर देते हैं। मान लो ये आपको दे रखा है कोई बाइनरी नंबर, ठीक है, सौ आपका क्या है, एक सौ वन जीरो वन, ये आपका बाइनरी नंबर है। इसे किसमें बदलना है, इसको आपको बदलना है डेसिमल में, ठीक है। तो यहाँ क्या करेंगे, पीछे से, यानी कि सीधे सीधे हाथ की तरफ से, तो एक को कितने से गुणा करनी है, दो की घात से, दो की घात दो, प्लस अब आपका जीरो आ गया तो जीरो गुणा दो की घात दो कर दो, प्लस अब आपका कितना आ गया, फिर से एक आ गया, तो वन इंटू टू की पावर, सॉरी यहाँ पर कितना आ जाएगा एक, मतलब घातें घटती जाती हैं, जीरो। अगर इधर से चलोगे तो घातें बढ़ती जाएंगी, ठीक है। पहले हमने क्या लिखा एक, तो हमने यहाँ पर ये लिखना होगा एक, तो घात कितनी है जीरो, आगे बढ़ोगे तो क्या मिलेगा जीरो, तो यहाँ पर हमने जीरो को कितने से मल्टीप्लाई कर दिया, दो की घात से, तो एक घात बढ़ गई यहाँ पर दो। अगला क्या मिलेगा हमें एक, तो एक को हमने कितने से कर दिया गुणा, दो की घात से गुणा कर दिया। अब देखो इन सबको क्या करना है, जोड़ना, तो इसका दो, इसका कितना हो जाएगा one into four plus zero into two plus one into one into one हो जाएगा आपका, ठीक है। अब देखो यहाँ पर कितना हो जाएगा, फोर बन जा फोर प्लस, और इसको गुणा करोगे तो ये जीरो हो जाएगा, प्लस कितना आ जाएगा जीरो, ठीक है। किसी की घात अगर जीरो होती तो उसका मतलब वन हो जाता। तो यहाँ पर चार प्लस एक, तो हम कह सकते हैं कि जो हमारा डेसिमल आएगा, यानी कि डेसिमल जो हमारा आएगा वो कितना आ जाएगा, पाँच आ जाएगा, ठीक है। और हमारा बाइनरी कितना था, वन जीरो वन, बाइनरी कितना था वन जीरो वन, जो कि किसके बराबर है, फाइव डेसिमल के बराबर है, ठीक है। तो इस तरह से आप डेसिमल को बाइनरी में और बाइनरी को डेसिमल में आराम से कन्वर्ट कर सकते हो, ठीक है। तो ये तो था हमारा कंप्यूटर का पहला क्वेश्चन। आई होप कि आप सभी को अच्छे से समझ में आया होगा। इसको अच्छे से याद कर लेना, मतलब अच्छे से पढ़ लेना, समझ लेना। एग्जाम में आने के अधिक चांसेस है, मतलब कंप्यूटर का एक नया क्वेश्चन आपको मिलेगा ही, जब दे रखा है तो आएगा, ठीक है। एक यूनिट ही इसकी दे रखी है तो यहाँ से क्वेश्चन एक बनता है। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही पास में लगे बेल आइकन को दबा दें। और साथ ही बताना चाहूँगा कि इस वीडियो का जो अभी हमने पढ़ा है इसका अगर आपको पीडीएफ फॉर्म चाहिए तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसका लिंक मिल जाएगा, जहां से आप इसका पीडीएफ फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी तैयारी जो है अच्छे से कर सकते हैं, ठीक है। तो बने रहिए हमारे साथ, मिलते हैं अगले वीडियो में।
Thank you everyone.